नमस्कार दोस्तों, mjt education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे taiwan के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको न्यूज़ बता दूं कि यहाँ पर हुआ क्या है। तो यहाँ पर जो यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की स्पीकर हैं Nancy Pelosi, वो taiwan पहुँच चुकी हैं। उन्होंने जब अपनी जो एशिया की विजिट है उसको स्टार्ट किया था, तब उन्होंने अपने शेड्यूल के अंदर taiwan को मेंशन नहीं किया था। उन्होंने उसके बारे में कोई भी जिक्र नहीं किया था कि वो taiwan को विजिट करेंगी या नहीं। और पिछले दो तीन दिनों से यहाँ पर एक डाउट बना हुआ था कि वो taiwan जाती हैं या नहीं और जाएंगी तो क्या होगा। तो फाइनली ये taiwan पहुँच चुकी हैं और इस दौरान china के द्वारा उन्हें थ्रेट्स भी दिए जा रहे थे, अमेरिका को उन्हें थ्रेट्स दिए जा रहे थे कि यहाँ पर यदि ये china विजिट करती हैं तो ये बहुत ही दुखद होगा, ये बहुत ही दिक्कत हो सकती है अमेरिका के लिए। यहाँ पर इनके द्वारा कहा जा रहा था, china के जो प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग, उनके द्वारा अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडेन से कहा गया था not play with fire, यानी कि आग से मत खेलिए, यदि आग से खेलोगे तो आप जल जाओगे। यहाँ पर इनके द्वारा ऐसा कहा जा रहा था, लेकिन इन्होंने सारी की सारी थ्रेट्स को इग्नोर करते हुए taiwan में जाकर अपनी विजिट करी है। यहाँ पर आप न्यूज़ देख सकते हैं, the Indian express की खबर है, US speaker Nancy Pelosi arrives in Taiwan defying China. तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर अमेरिका के इस कदम से क्या रिजल्ट निकल कर सामने आ सकता है। हम जानेंगे कि यहाँ पर क्या युद्ध होने की संभावना है या नहीं, और साथ में हम जानेंगे कि इनमें इंडिया का क्या स्टैंड है। तो सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। लेकिन दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाएं उससे पहले यदि अभी तक आपने mjt education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हमारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस लगातार मिलती रहेंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं यहाँ पर क्या हो सकता है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि जो यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की जो स्पीकर हैं Nancy Pelosi, उनके द्वारा यहाँ पर विजिट किया गया है taiwan को। तो यहाँ पर ऐसा हुआ है क्वार्टर सेंचुरी के अंदर, मतलब कि पिछले 25 वर्षों के अंदर ऐसा हुआ है कि कोई इतनी हाईएस्ट लेवल का अमेरिकन ऑफिशियल वहाँ पर विजिट करने गया है। पिछले 25 वर्षों में इतनी ज़्यादा हाई पोस्ट वाले कोई भी ऑफिशियल ने taiwan को विजिट नहीं किया है जो कि अमेरिकन हो। तो यहाँ पर जो Nancy Pelosi हैं, उनके जो china को लेकर व्यूज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा ऐसे ही हैं। एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि जो Nancy Pelosi हैं वो एंटी china व्यूज़ रखती हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये, ये जिस पोस्ट पर पदस्थ हैं ये काफ़ी ज़्यादा हाईएस्ट पोस्ट है अमेरिका के अंदर, इसको काफ़ी ज़्यादा सीनियर माना जाता है। मैं आपको बता दूं तो सबसे जो हाईएस्ट पोस्ट है अमेरिका के अंदर वो होती है प्रेसिडेंट, उसके बाद होती है वाइस प्रेसिडेंट। लेकिन दोस्तों उन दोनों के बाद जिसका नाम आता है वो आता है यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव का स्पीकर, और उसी पोस्ट पर अभी ये पदस्थ हैं। तो काफ़ी ज़्यादा सीनियर मोस्ट एक पॉलिटिशियन हम इनको कह सकते हैं। अब इस पर china का क्या रिएक्शन आया है, तो दोस्तों जो Chinese foreign ministry spokesperson थे जाओ लिजियांग, इनके द्वारा कुछ समय पहले कहा गया था कि यदि ये taiwan को विजिट करती हैं तो ये एक रेजोल्यूट एंड स्ट्रॉन्ग मेजर्स लेंगे, china इसके खिलाफ स्ट्रॉन्ग मेजर्स लेंगे, मतलब उसके खिलाफ कड़ा रुख अपनाएंगे, यहाँ पर बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं किया जाएगा, ऐसा इनके द्वारा कहा गया था कुछ समय पहले जब उनके taiwan visit करने की जो चर्चाएं हैं वो चल रही थीं। अब दोस्तों यहाँ पर जो अमेरिका है उसके द्वारा 1970s के अंदर ही ये मान लिया गया था कि china एक ही है, वन china पॉलिसी को इन्होंने रिकॉग्नाइज़ कर लिया था। और लेकिन दोस्तों इन्होंने अनऑफिशियली टाइज बनाए taiwan के साथ में, मतलब कि ऑफिशियली ना होकर अनऑफिशियली ये taiwan को अपने जो आर्म्स हैं वो सेल कर, सेल करते रहे। इसके अलावा कई सारी और सहायताएँ प्रदान करते रहे। तो एक तरह से यहाँ पर सीक्रेटली इन्होंने taiwan का सपोर्ट किया है और इनकी इस पॉलिसी को कहा जाता है डेलिबरेट एम्बिग्विटी। यहाँ पर इनके द्वारा ये पॉलिसी फॉलो करी गई। लेकिन दोस्तों china लगातार ये क्लेम करता है कि जो taiwan है वो हमारा ही पार्ट है और जो कंट्रीज़ यहाँ पर taiwan को अलग कंट्री मानती हैं, उनको चाइना थ्रेट करता है, उनको वो धमकी देता है और ये बता मानने के लिए उन्हें एक तरह से विवश करता है कि चाइना और taiwan एक ही हैं, taiwan अलग कंट्री नहीं है, या ऐसे चाइना का यहाँ पर स्टैंड है। अब दोस्तों इस विजिट से चाइना को क्या कंसर्न्स हो सकते हैं, उन्होंने क्या बताया यहाँ पर चाइना के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों चाइना के द्वारा ये ऐसा मानना है कि अमेरिका के इस विजिट से जो taiwan है उस पर इंडिपेंडेंस को लेकर यहाँ पर एक्टिविटीज़ बढ़ेंगी। मतलब यहाँ पर जो अमेरिका है वो taiwan की इंडिपेंडेंस को सपोर्ट करता है, ऐसा उनके द्वारा माना जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों severely undermine China sovereignty and territorial integrity, तो जो चाइना की स्वायत्तता है, जो सोवरेंटी है, उसको थ्रेट हो सकता है यहाँ पर अमेरिका के द्वारा यदि taiwan को विजिट किया जाता है तो वहाँ पर चाइना की जो टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है उसको यहाँ पर खतरा हो सकता है। इसके अलावा ये चाइना और अमेरिका के रिलेशंस में एक तरह से दरार का काम करेगा। वैसे ही चाइना और अमेरिका के जो रिलेशंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं, पिछले कुछ समय से लगातार टेंशन चल रही हैं दोनों के बीच में, और ऐसे में यहाँ पर taiwan को विजिट करना अमेरिका के द्वारा काफ़ी ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है और ये एक रॉन्ग सिग्नल होगा taiwan इंडिपेंडेंस फोर्सेस के लिए according to the view point of China. यहाँ पर ऐसी बातें चाइना के द्वारा सोची जा रही हैं। अब इतिहास के बारे में जानते हैं कि चाइना और taiwan की क्या हिस्ट्री रही है, किस तरह से इनका फॉर्मेशन हुई। तो दोस्तों सबसे पहले हम जाते हैं इतिहास के अंदर और हम देखते हैं चिंग डायनेस्टी का जब राज था चाइना के ऊपर, तो चाइना के ऊपर चिंग जो डायनेस्टी थी उनका शासन चलता था, जहाँ पर चाइना और taiwan दोनों एक ही हुआ करते थे। china taiwan दोनों ही इनके रूल में आते थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चाइना है, ये taiwan है, बीच में आती है taiwan स्ट्रेट। तो यहाँ पर आप इनकी जो लोकेशन है वो देख सकते हैं। taiwan एक आइलैंड कंट्री है और यदि हम चाइना के व्यू पॉइंट से देखें तो taiwan चाइना का ही एक पार्ट है, चाइना की टेरिटरी है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर 1895 में जब जापान ने चाइना पर अटैक किया और पूरी तरह से वहाँ पर कब्जा कर लिया तो जो taiwan है वो भी जापान के कंट्रोल में आ गया था। अब इसके बाद जब जापान की हार हुई वर्ल्ड वॉर टू के अंदर, हम सभी जानते हैं वर्ल्ड वॉर टू के अंदर जापान, जर्मनी इन सभी की हार हुई थी और जापान पर न्यूक्लियर बॉम्ब्स गिराए गए थे, जिसके कारण से यहाँ पर जो taiwan है वो फिर से चाइना के पास आ गया था। अब यहाँ पर दोस्तों जब चाइना के अंदर मोनार्की को अबोलिश किया गया और वहाँ पर जब सिविल वॉर छिड़ा, तो सिविल वॉर के बाद में जैसा कि मैंने आपको एक पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि कम्युनिस्ट और नेशनलिस्ट में ये सिविल वॉर हुआ था, जिसमें जो कम्युनिस्ट थे उनके लीडर थे माओ ज़ेडोंग और जो नेशनलिस्ट थे उनके लीडर थे चियांग काई शेक। तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में जो सिविल वॉर है वो चला, लेकिन यहाँ पर कम्युनिस्ट की जीत हुई और जिसके कारण से दो एक तरह से हम कह सकते हैं जो चियांग काई शेक लेड नेशनलिस्ट थे वो चले गए थे taiwan के ऊपर। तो यहाँ पर जो अभी मेनलैंड चाइना है वहाँ पर कहा जाता है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना उसको कहा जाता है, और यहाँ पर जो taiwan है उसे कहा जाता है रिपब्लिक ऑफ चाइना। तो वहाँ पर इन्होंने taiwan में जाकर अपनी एक अलग गवर्नमेंट बनाई और उसके जो प्रेसिडेंट हैं वो बने थे चियांग काई शेक और 1975 तक ये वहीं के प्रेसिडेंट रहे। तो ये यहाँ पर जो चाइनीज़ सिविल वॉर है उसकी पूरी की पूरी कहानी थी, जिसमें कम्युनिस्ट और नेशनलिस्ट पार्टीज़ के बीच में ये पूरा सिविल वॉर है वो चला था। जहाँ पर जो कम्युनिस्ट पार्टी थी उसका उसका नाम था कोमिंतांग पार्टी। यहाँ पर ये नाम आप हो सके तो याद रख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों अब चाइना का ये क्लेम है, वो लगातार ये कहता रहता है कि जो taiwan है वो हमारी ही एक टेरिटरी है, वो अलग से कोई भी कंट्री नहीं है, क्योंकि चाइना और taiwan हिस्टोरिकली एक ही रहे हैं। तो चाइना ने कभी भी taiwan को रिकॉग्नाइज नहीं किया है एज आ इंडिपेंडेंट कंट्री। तो यहाँ पर दोस्तों अब जो china है वो लगातार taiwan पर अपना क्लेम करता रहता है। वहीं taiwan का क्या कहना है, taiwan का ये कहना है कि 1911 में जब रेवोल्यूशन हुई थी केवल उसी समय पर taiwan जो है वो china का एक पार्ट था, china का एक स्टेट था, लेकिन यहाँ पर taiwan एक अलग कंट्री है। आपको बता दूं कि जो 1911 में वो रेवोल्यूशन हुई थी उसको कहा जाता है जिनहाई रेवोल्यूशन। आप हो सके तो इसका भी नाम याद रख सकते हैं, ना भी रखें तो कोई भी दिक्कत नहीं है। यहाँ पर दोस्तों अब इंडिया का क्या स्टैंड है, तो इस इंडिया के बारे में मैं आपको बताऊँ तो जो इंडिया है उसके द्वारा यहाँ पर वन china पॉलिसी को ही फॉलो किया जाता है। अभी चाहे अभी इंडिया ये नहीं मानता है कि taiwan एक डिफरेंट कंट्री है, लेकिन फिर भी अमेरिका की तरह जो इंडिया है उसके द्वारा भी यहाँ पर taiwan के साथ में अपने रिलेशंस हैं वो स्थापित किए गए हैं। और taiwan के अंदर इंडिया का एक ऑफिस भी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं इंडिया ताइपे एसोसिएशन, जो कि डिप्लोमेटिक फंक्शंस के लिए यहाँ पर स्थापित किया गया है। इसके अलावा दोस्तों ना केवल इंडिया का बल्कि taiwan का भी इंडिया के अंदर एक ऑफिस है। आप यहाँ पर देख सकते हैं न्यू दिल्ली के अंदर Taipei economic and cultural centre, ये स्थित है न्यू दिल्ली के अंदर। तो यहाँ पर दोनों को 1995 में इस्टेब्लिश किया गया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों के आपस में एक दूसरे के देश में डिप्लोमेटिक ऑफिस भी हैं, तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ओपन रिलेशंस हैं taiwan के साथ में इंडिया के। दोस्तों इन दोनों के बीच में कॉमर्स, कल्चर और एजुकेशन को लेकर ही यहाँ पर कुछ टाइज हैं, लेकिन ये जो जो रिलेशन है ये काफ़ी ज़्यादा लो प्रोफाइल हैं, क्योंकि जो china है वो काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है taiwan के इशू को लेकर और वो बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं करता यदि कोई कंट्री वहाँ पर आकर इन्फ्लुएंस करती है और taiwan को अपना पार्ट मानता है, जैसा कि मैंने आपको बताया ही है। तो इस तरह से यहाँ पर 2017 से दोनों के बीच में जो ऑफिशियल रिलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, यहाँ पर बिल्कुल बंद ही हो चुके हैं। जहाँ पर जो पार्लियामेंट्री डेलीगेशंस भेजे जाते हैं, जो, जो यहाँ पर लेजिस्लेचर के जो ऑफिशियल्स जाते हैं वो अभी नहीं जाते हैं, वो अभी बिल्कुल भी बंद हैं china और इंडिया के बीच में, या फिर हम कहें taiwan और इंडिया के बीच में अभी जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस है, जो ऑफिशियल रिलेशंस हैं वो बिल्कुल भी बंद हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं डोकलाम में जब स्टैंड ऑफ हुआ था इंडिया और china के बीच में, उस समय से इनके जो रिलेशंस हैं वो बिल्कुल भी बंद पड़े हुए हैं। इसके अलावा जो इंडिया है वो लगातार ये प्रयास करता रहता है कि taiwan के साथ में रिलेशंस बनाए जाएँ और वहाँ पर जो रिलेशंस हैं उनको बढ़ाने का प्रयास करता है इंडिया। तो ये सारी की सारी चीज़ें थी इस वीडियो के अंदर। आपने देखा किस तरह से यहाँ पर जो अमेरिकन ऑफिशियल हैं उनके द्वारा taiwan को विजिट किया गया है और यहाँ पर china के द्वारा क्या क्या दिक्कतें हैं, उनके द्वारा क्या क्या चिंताएँ हैं वो जताई गई हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं, लेकिन दोस्तों अब वीडियो को समाप्त करें उससे पहले यदि अभी तक आपने हमारे इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हमारे वीडियोज़ के लेटेस्ट अपडेट मिल जाते हैं, फ्री पीडीएफ्स मिलते हैं, फ्री क्विजेज मिलती हैं, जहाँ पर आप अपनी नॉलेज को टेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यदि आप ग्रुप डी की तैयारी करते हैं तो mjt education के द्वारा आपको जीएस, साइंस और करंट अफेयर्स पढ़ाए जाते हैं मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में। तो यदि आप इनको ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी कर सकते हैं, इनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्राप्त हो जाती है। और इसके अलावा यदि आपका कोई डाउट है तो वो भी आप सॉल्व कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको एक नंबर दिया होता है, वहाँ पर आप डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करके अपना जो भी डाउट है उसको सॉल्व करवा सकते हैं। यहाँ पर आपको टॉपिक वाइज क्लासेस मिल जाती हैं, डिटेल्ड पीडीएफ मिलते हैं, प्रैक्टिस सेट मिलते हैं जिससे आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपको स्ट्रेटजी भी बताई जाती है जहाँ पर आप अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यदि आप हमारे ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं by searching MJT current affairs and GK app on the Play Store. वहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। जहाँ पर आपको फ्री वीडियोज़ मिलती हैं, पीडीएफ्स मिलते हैं, मॉक टेस्ट मिलते हैं, यहाँ पर आपको ई बुक्स मिल जाती हैं और भी कई सारी चीज़ों का फ़ायदा आपको मिलता है यदि आप इस ऐप को डाउनलोड करते हैं तो। तो दोस्तों, यदि वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक जरूर कीजिए और यदि आप अभी, अभी तक आपने mjt education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।